तो वेलकम फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम डिसक्स करने जाना है वेरी वेरी इंपोर्टन टॉपिक तपिक तडिस सीक्वेंशन सीरीज ठीक न फॉर एंडी एक्सेंट तो इससे एलिटेट फॉर सारी कोजिशन्स पूछी जाते हैं इन यूर जो भी आपके एंडी एक जीपी ठीक है ये आपको मालू में अटीसरा टापिक आ जाता है एच पी और अर मोणिक प्रोग्रेसर घ 걱정 है तो इससे से पहले हम डिसकस कर लेते हैं धर मीगजिस अस को बार-बार अट इसकस करने की जोट नहीं है अगर आप्ने क्लस लें। तो ऑने स्जुए जा λे पंव important चीजें we will discuss in our upcoming videos but आप चलते हैं HP में क्योंकि HP एक नया topic हो जाता है आपके लिए ठीक है तो सबसे पहले तो what is HP suppose we have a set of numbers a,b,c ठीक है friends अगर यह आपका क्या बना रहे हैं a,b arithmetic progression में तो इनी numbers का जब मैं reciprocal करूंगा तो यह a का one upon a हो जाएगा,b का one upon b हो जाएगा and c का one upon c ठीक ना जो यह आपकी sequence बनेगी इसको हम HP बोलते हैं harmonic progression okay so this should be clear suppose we have numbers two four six eight so on dot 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 यह क्या बना रहे है a,p all of we know this ap बना रहे है ठीक ना तो one upon two one upon four इनका जो reciprocal होगा this will be called what hp तो इसी को hp गा जाता है hp कोई अलग सा चीज नहीं है this sequence is called okay तो अब जैसे कि हमां बालो में है am ठीक है ना gm hm what is arithmetic mean what is geometric mean and what is harmonic mean all of you know that okay तो जैसे two numbers हमारे पास a और b तो उनका am क्या होगा a plus b upon two ठीक है ना और उनका gm क्या होगा all of you know this a b to the whole power one upon two और उनका hm हो जाएगा friends two upon one upon a plus one upon b this is also written as two a b upon a plus b इसको ऐसा भी लिखा जाता है ठीक है ना तो अगर we have a set of numbers ठीक है ना हमारे पास कुछ set of numbers हैं a1 a2 a3 so on up to a n ठीक है ना अगर यह a p बना रहें friends तो इनका am क्या हो जाएगा फिर a1 plus a3 so on plus a n इन सबका sum upon n ठीक है ना और अगर यही जो numbers है यही जो numbers है a1 a2 अगर यह क्या बनाते हैं gp बनाते हैं ठीक है ना अगर यह gp बनाते हैं तो इनका geometric mean क्या हो जाता है इनका geometric mean हो जाता है what a1 into a2 into a3 so on इनका product up to a n to the whole power 1 upon n ओके ना अगर यही numbers आपके hp में होते है a1 a2 a3 ठीक है ना अगर यह numbers आपके set of numbers ठीक है ना अगर यह आपके hp बनाते हैं ठीक है एक harmonic progression बनाते हैं friends तो इनका harmonic mean क्या हो जाता है फिर इनका harmonic mean हो जाता आपका n upon 1 upon a1 plus 1 upon a2 plus 1 upon a3 plus son plus 1 upon a n ठीक है ना यह आपको clear होना चाहिए कि am gm और hm of n ठीक है ठीक है ना इनके बीच में कुछ numbers insert करने है और insert करने के बाद जो resulting आपका sequence बनेगा अगर वो ap बनी है ठीक है ना suppose a मैंने कुछ numbers जा लें a1 a2 a3 और यहां पर मैंने n numbers insert कर दिया friends यह a1 से लेके an तक यह n numbers होगए insert करते a और b की बीच में ठीक है अब यह sequence जो बन गया आपका ap बनी है suppose ठीक है and i want to find out a3 या a5 या a10 कुछ निकलना चाहता हूं में इनकी बीच में ठीक है ना how i am going to find it तो इसके लिए हमें पहले पहले इस जो यह sequence बना है ap में तो इसका d क्या होगा friends its d will be अब मनतब common difference ठीक है ना common difference क्या हो जाएगा b minus a upon n plus 1 ठीक है ना it should be clear और अगर मैं suppose करूँ इसका मैं mth term निकलना चाहता हूं friends ठीक है ना तो it will be ऐसे आप निकाल सकते है a plus m d और d की value यहां से आप put up कर देंगी यहां ठीक है एक example से के लिए कर लेते हैं अगर suppose we have two numbers 2 and 80 ठीक है ना दो numbers है 2 और 80 और इनकी बीच में पांस number डालता हूं ठीक है suppose a1 a2 a3 a4 a5 पांस number में इंसर्ट कर दिए और यह जो आपकी sequence बनी वो ap बन गी ठीक है ना आपसे question पूलता है कि what is a4 a4 आपने निकालना है तो a4 निकालने के लिए आप क्या करेंगे सबसे पहले d निकालेंगे तो d के लिए क्या करेंगे आप b minus a 80 minus what 80 minus 2 80 minus 2 upon n plus 1 so number of terms बीच में आपने कितने डाले हैं पांस terms डाले हैं बीच में तो 5 plus 1 okay so what you are getting here 80 minus 2 that is 78 upon 6 2 3 जा 6 यह 6 से डाइक लिए खटा है 6 जा 6 6 तरी जा 18 तो आपका 13 आगया common difference okay तो आप आपने क्या निकालना था a4 a4 के लिए क्या करते है फ्रेंड साब तो a plus 4d यह लिखेंगे ठीके न what is a here a कितना था a आपका यह 2 है ठीके न 2 plus 4 into d d is 13 so what the result is 13 4 यह 52 plus 2 54 तो आपका a4 आगया ठीके न इसी टाइप से अगर a और b फिर से numbers है ठीक है friends और इनके बीच में आपने numbers insert करने है ठीक है now you have to insert n numbers in the same way ठीक है ना a1 sorry a फिर उसके आपने a1 a1 capital में लिए ताकि दिख जाएगा इस इसके ठीक है ठीक है ठीक है ना a1 a2 so on आपने n numbers insert कर दी है और जो resulting आपका sequence बना वो क्या बना गया गी ठीक है ठीक है ठीक है अब आपने a4 आए तो अगर आपने a4 निकालने है या a5 कुछ भी निकालने है तो how are we going to find it सबसे पहले यहाँ पे तो मैं common ratio चीए हुगा ठीक है ना what is common ratio here common ratio निकलने के लिए formula है b upon a to the whole power 1 upon n plus 1 ओके और मुझे इसका suppose mth term निकलना कोई भी general term निकलना mth ठीक है ना इन मैंसे a1 a2 ठीक है ना तो हमारा आ जाएगा a b upon a to the whole power m upon n plus 1 ठीक है ना suppose मैं a4 निकलना जाता हूँ ठीक है अगर मुझे a4 निकलना है suppose कोई numbers का set बना लगे लिए suppose we have two numbers 3 and 81 ठीक है friends 3 और 81 दो numbers हो गए हमारे पस इनके बीच में हमने insert कर दे कुछ numbers ठीक है ना 3 के बाद हमने a1 a2 a3 a4 a5 ठीक है friends 5 numbers के बीच में insert कर दे हमने और यह resulting sequence बना वो चीपी बनी है ठीक है so how are you going out going to a4 आए गये हाँ पर a4 कैसे निकलने आप ठीक है या a5 a6 sorry a6 तो यह निसमे a3 निकलना है a2 निकलना है a1 निकलना है तो सब सब दो मुझे common ratio उचे होगी तो common ratio कैसे निकलना है b upon a that means 81 upon 3 तो यह whole power what 1 upon n plus 1 it is the value of n है कितने terms बीच में डाले हमने 5 तो 1 6 होगा फिर n plus 1 6 हो जाएगा ठीक ना so what is this r की जो value आगई वो कितने आगए 3 9,27 ठीक ना तो 9 की whole power 1 upon 6 that means अब 9 को हम लिख सकते है 3 का square into 1 upon 6 तो यह आजाएगा 2,3 जाए 6 तो 3 की power 1 upon 3 आगए r की जो value आगए ठीक है मुझे क्या निकालना है 4th term तो a4 कैसे निकालना है a4 कैसे निकालना है a4 will be b upon a what is b what is b 81 upon 3 that is 27 ठीक है न to the whole power m what is m मुझे 4th term निकालना था तो 4 upon n plus 1 तो n plus 1 की value कितनी है friends 4 n plus 1 की value आपके आगई 4 upon n plus 1 that is 6 ठीक है न क्योंकि यहापे number of terms आपके बीच में 5 5 plus 1 that is 6 तो आपका यह 2,2 जा 4 2,3 जा 6 ठीक है 2,27 to the whole power 2 upon 3 ठीक है तो ऐसे आप calculate कर सकते हैं ठीक है न फर्देश को solve कर सकते हैं ठीक है A4 आप आपका ऐसे आजाएगा A5 निकालना चाहते हैं A5 भी आप निकाल सकते हैं ठीक है friends now कुछ important points in this arithmetic mean geometric mean whatever we are discussing over here ठीक है अगर आपका suppose तीन नमबर्स हैं A, B, C first point ठीक है न A, B, C अगर if they are in AP as well as GP as well as GP ठीक है friends A, B, C तीन नमबर्स आपकी पास ठीक है न अगर ये आपके AP as well as GP में हैं तो A, B और C तीनों equal होने ठीक है अगर means ये condition है ची ये तीनों equal होंगे तभी ये तीनों numbers AP या GP में दोनों एक साथ होंगे ठीक है friends और दूसरा important point इसी में आपका आजाएगा if you have A और B ठीक है न A और B का जो आपका दो numbers है इनका जो AM है ठीक है AM और इनका जो GM होगी है और इनका HM ठीक है न harmonic mean अगर इसको A से denote करो में और इसको G से denote करो और इसको S से denote करो ठीक है friends तो यहाँ पर एक relation बन जाता है इनका A और B दो numbers है और दो numbers का arithmetic mean A है और इनी दो numbers का geometric mean G है और इनी दो numbers का harmonic mean H है ठीक है न तो एक relation आजाता है G square equal to A H very important result ठीक है friends third important point if you have arithmetic mean and geometric mean जैसे आपका वही चीज हो गया है दो numbers वही इसी मागए second वाले point में डिसकस है रहते है A और B आपके दो numbers है उनका arithmetic mean A है और geometric mean B है if A and G are the arithmetic mean and geometric mean of two numbers ठीक है ना numbers हो गए A A and B A और B ठीक है ना तो यहाँ पे जो numbers होंगे ठीक है ना A equal to A plus root A plus G into A minus G ठीक है जो A होगा आप A को ऐसे find कर सकते हैं A इसकी जगा पे आप B लिख दे हैं आप ठीक है ना चलेगा ठीक है B equal to दूसरा जो number होगा हो आज आजाएगा आपका A minus root of A plus G into A minus G ठीक है ना और vice versa means ultra भी हो सकता है ठीक है ना B can be calculated like this अब A इसको आपको ऐसे calculate कर सको ठीक है तो यह important result आपने दिमाग में रखने हैं now next important point ठीक है यह तो होगी आपका next important point अगर आपके पास which numbers है A1 A2 A3 so on ठीक है ना N numbers है ठीक है ठीक है और यह सब different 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 and positive ठीक है different and positive positive ठीक है ठीक है ठीक है तो जो AM होग am will always be greater than gm and gm will be always greater than hm, ठीक है तो अगर यह आपके आज n numbers है इनका जो am होगा different numbers है, ठीक है, different positive numbers तो am will always be greater than gm and gm will always be greater than hm, तो इनका sequence ऐसे बनता है मिसा, तो यह कई बार direct question पूछ देता exam में, तो you should remember this, ठीक है अगर यही case हो जाता, a1, a2, a3, जो भी numbers हो आपके, अगर यह सारे के सारे equal हो जाते, ठीक है, a1 equal to a2, equal to a3 so on सारे के सारे numbers अगर equal होते, तो am gm और hm, यह तीनों भी क्या हो जाते equal हो जाते, ठीक है ठीक है friends, तो यह अपने दिमाग में रखना है, ठीक, very important point in this arithmetic mean, geometric mean, mean वाला topic चला भी आपका, ठीक है, ठीक है, तो last important point here, I'll discuss in this topic, ठीक है, बाकी चीज़े में फिर बाद में discuss करूंगा, ठीक है, अगर आपके बास दो numbers है, a और b, ठीक है, ठीक है, उसका जो आपका am, means, अगर am आपका, of the two numbers, is, a to the power n plus 1, plus b to the power n plus 1, upon, a to the power n, plus b to the power n, ठीक है, ठीक है, डो numbers, a और b, का जो arithmetic mean, ऐसा given है, ठीक है friends, तो इससे आपने conclusion निकलना है, कि n हमेशा किसके बराबर होगा, 0, direct question आजाता है, कई बार आपके, कई बार पूछा भी यह question directly, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो आपने यह memorize करना है, दिमाग पर रखना है, कि n की value हमेशा इस condition पे 0 होगी, ठीक है, अगर, यही दो numbers, ठीक है, का जो है, a और b का जो, यह है, यह चीज़ हो जाती, ठीक है, a to the power n plus 1, b to the power n plus 1 upon a to the power n plus b to the power n. इस condition में जो n की value आदी, वो आदी, minus 1 upon 2, ठीक है, तो अगर a और b दो numbers है, उनका अगर geometric mean यही है, a to the power n plus 1 plus b to the power n plus 1 और a to the power n plus b to the power n. इस case में n की जो value होगी, वो always will be minus 1 upon 2. और in the same way, h m, अगर यही चीज़ आपकी दो numbers का h m होता है, ठीक है न, a और b दो numbers है, और दो numbers का अगर h m, ऐसा आजाता है, ठीक है न, a to the power n plus 1 plus b to the power n plus 1 upon a to the power n plus b to the power n. In this case, जो n की value आती, वो आती, minus 1, ओके, so hope it is clear. तो यह सारे points आपने दिमाग पर रखने हैं, आने आले जो वीडियो से हैं, उसमें में सारे points दिसक्स करूंगा जितने भी एप और जीप में हैं, इंपोर्टन शॉटकट ट्विक्स, और everything you will be discussed in the upcoming videos, so thank you for watching this video.